शाहू जी बाजी और बाला जी को बोलते हैं कि धाना जी और चंदरसेंद सामली नहीं आना चाहतें क्योंकि वो दोशी को पकड़ना चाहते हैं बाला जी ये सुनकर काफी खुश हो जाते हैं कि धाना जी जिन्दा है बापा जी शाहू जी को पूछते है कि क्या उन्हें किसी पर शक है और शाहू जी उन्हें ये बताते है कि उन्होंने ये कारे बापा जी पर छोड़ा है कि हमलावर का पता लगाए बापा जी उस आदमी को काफी मारते है पर वो कुछ नहीं बताता वो कहता है कि वो सिफ साहू जी के सामने ही अपना मूँ खोलेंगे बापा जी उसे धमकी देते हैं कि अगर उन्होंने किसी को भी सच्चाई के बारे में बताया तो वो उन्हें मार देंगे बापा जी सदानन को बताते हैं कि शाहू जी से वो बदला लेने के लिए कुछ भी कर सकते है और उन्हें कोई नहीं रोक सकता इस एपिसोट में काफी साफ हो गया है कि बापा जी ने ही करवाया है शाहू जी पर हमला आपको इस स्टोरी के बारे में क्या लगता है कमेंट कीजे कमेंट बॉक्स में और पेश्वा बाजिराओ के अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल टीडी प्राइम टाइम हिंदी